लोग सभा चुनाव 2019 अमेठी में एक बार फिर सिम्रती इनानी बनाव राहूल गांदी नमस्कार दोस्तों आप सभी का हर्तिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों 2014 के आम चुनाव की तरह इस बार भी यूपी की हाई परफाइल अमेठी सीट पर मकाबला कॉंग्रेस अध्यक्ष और मजूदा सांसद राहूल गांदी और केंद्रे मंत्री सिम्रती इनानी के बीच होगा बीचेपी ने गुरुवार शाम यूपी की अठाई सीटों के लिए प्रत्याशियों की पहली सुची जारी कर दी इस लिस्ट में सिम्रती इरानी को अमेठी से मैदान में उतारा गया है बता दे कि 2014 में कॉंग्रेस के गड़ अमेठी में सिम्रती इरानी ने राहूल गांदी को कड़ी टकर दी थी और उनके जीत के अंतर को कम कर दिया था जबकि 2009 में कॉंग्रेस अध्यक्ष की जीत का अंतर साड़े तीन लाख से भी जादा का रहा था पिछले पांस सालों में बीजेपी ने राहूल गांदी को अमेठी में घेरने के लिए काफी मशक्कत की है हार के बाब जूर सिम्रेती रानी लगातार अमेठी के दोरे पर रही और खुद को अमेठी की बेटी बताया उन्होंने यहां के कई विकाश योजनाओं का सिले न्यास और लोकारपन भी किया इसके इलाबा अमेठी का कहना है कि उनकी वज़े से राहूल गांदी अमेठी आने लगे वरना वो 5 साल में एक बार चुनाब में ही यहां आते थे अमेठी लोकसवा सीट के तहर 5 विधान सवा सीट आती है इनमेठी जीले के तिलोई, जगदीशपूर, अमेठी और गौरी गंज सीटे शामिल है जबकि राइबरेली जीले के स्वलोन विधान सवा सीट आती है 2017 के विधान सवा चुनाब में 5 सीटों में से 4 सीटों पर BJP और महज 1 सीट पर SP को जीत मिली थी, हलाकि सपा कॉंग्रेस गटबनन करके चुनाब मैदान में उतरी थी, फिर भी जीत नहीं सकी थी सपा ने तो गौरी गंज सीट जीती ली, लेकिन कॉंग्रेस को एक भी सीट नहीं मिली अमेठी संसदिय सीट को कॉंग्रेस का दुर्ग कहा जाता है इस सीट पर अभी तक 16 लोग सबा चुनाब और दो उपचुनाब हुए हैं इन मेंसे कॉंग्रेस ने 16 बार जीत दर्ज किया है वहीं 1977 में लोग दल और 1998 में बीजेपी को जीत मिली जबकि बसपा और सपा अभी तक अपना खाता भी नहीं खोल सके हैं दोस्तों आपको क्या लगता है इस वार अमेठी की सीट से कौन जीतेगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद